हेलो गाइस, नेक्स्ट एपिसोड के स्टार्ट से पहले आप लोग मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर देंगे। इसे अपने नेक्स्ट एपिसोड को स्टार्ट करते हैं। गुशाओ दिखाई जाती है जो अपना काम सबमिट करवाने के लिए जाती है। मैम उसके पूरे काम को देख रही होती है और कहने लगती है कि तुम अभी न्यू स्टूडेंट हो, पर तुम्हारा काम तो ऐसा है कि जैसे तुमने किसी की हेल्प ली हो। तो मैम उसे पूछते है कि क्या तुमने किसी की हेल्प ली? तो वह कहने लगती है कि कुछ टॉपिक्स के बारे में मैंने पूछा था, पर मैंने ये सारी बातें खुद लिखी हैं, अगर आप मुझसे कुछ पूछना चाहे तो पूछ भी सकती, मुझे सब कुछ आता है। तो फिर मैम उसके काम की काफी तारीफें वगैरह कर रही होती है। तो वहाँ से निकलते हुए वो फू को कॉल करती है। फू उसकी कॉल अटेंड करता है, पर जैसे गुशाओ उसे पूछती है कि क्या तुमने मेरा मैसेज देखा था, वो कहने लगता है कि मेरे पास इतना टाइम नहीं है। तो वो कहती है कि अच्छा, पर मैम ने मेरे काम को देखकर उसकी काफी तारीफें की हैं, मैंने तुम्हें ट्रीट देने क्या तुम फ्री हो मेरे साथ डिनर पर जाने के लिए? तो वो कहने लगता है कि मैं बिजी हूँ, मैं तुम्हारे साथ नहीं जा सकता। गुशाओ की तो वो पूरी बात भी नहीं सुनता और कॉल कट कर देता है। इधर लिन दिखाई जाती है जो अपनी मॉम को चेकअप वगैरह करवा रही होती है। तभी वो देखती है कि शन भी उसका वेट कर रहा है। वो जैसे ही अपनी मॉम को अंदर छोड़कर एक काम का कहकर बाहर आती है तो शन उसके लिए पहले से नंबर लेकर खड़ा था ताकि उसकी मॉम की जल्दी से बारी आ जाए। तो वो जब शन से खड़े होकर बातें वगैरह कर रही होती है, इतने में उसकी मॉम के पास नर्स आ जाती है जो उसे बताने लगती है कि आपका ब्लड प्रेशर पहले चेक होना है। ये कहकर उनको वहाँ से ब्लड प्रेशर चेक करने के लिए लेकर जा रही होती। तभी लिन की मॉम लिन को शन के साथ खड़े हुए देख लेती है और उसकी मॉम के जाने के बाद जैसे ही लिन शन से कहने लगती है कि मुझे जल्दी जाना होगा, मॉम मेरा वेट कर रही है ताकि हम जल्दी से चेकअप करवा लें। ये कहकर जैसे ही अपनी मॉम को देखने के लिए जाती है जहाँ पर वो अपनी मॉम को छोड़कर गई थी वहाँ पर उसकी मॉम नहीं होती। वो जब बाहर आती है तो देखती है कि उसकी मॉम तो सामने से आ रही है। अब लिन की मॉम लिन को देखकर कहने लगती है कि तुमने तो काफी जल्दी नंबर ले लिया। तो लिन कहने लगती है कि हाँ जी वो मैंने ले लिया था। उसकी मॉम उससे कुछ भी शन के बारे में नहीं पूछती। अब लिन जब रूम से बाहर आती है तो देखती है कि उसका भाई फू आया हुआ है। वो उसे देखकर कहने लगती है कि तुम यहाँ पर, तो वो कहने लगती है कि तुम्हारे साथ तो शन नहीं था। तो वो बताती है कि वो अभी गया है, वरना वो सारा टाइम मेरे ही साथ था। अब दोनों बहन भाई जब बैठकर बातें कर रहे होते हैं तो उन दोनों को बातें करते हुए गुशाओ भी देख लेती है जो लिन के पास आने वाली थी। अब उन दोनों को साथ में बैठे देखकर बातें करते देखकर वो तो कुछ गलत ही समझ लेती है और वहाँ से चुप करके चली जाती है। अब फू भी उसे चीजें देने के बाद जब वहाँ से जाने लगता है तो आगे से गुशाओ उसे बुला लेती है। फू उसे देखकर कहने लगता है कि तुम यहाँ पर कैसे? तो वो बताते हैं कि मैं यहाँ पर अपनी फ्रेंड को देखने के लिए आई थी, अगर तुम्हारे पास टाइम हो तो हम क्या तुम्हारी वीडियो के बारे में बात कर सकते हैं। अब वीडियो का नेम सुनकर फू से हाँ कर देता है। दोनों जब एक जगह पे बैठे होते हैं फू को गुशाओ की बातें कुछ समझ में नहीं आती क्योंकि वो सिर्फ लव की बातें कर रही थी। फू कहने लगता है कि तुम्हें मैंने कहा था ना कि नॉवेल्स कम पढ़ा करो। तो कहने लगती है कि तुम मेरी बात नहीं समझ रहे। इतने में वहाँ पर लीन आ जाती है जो गुशाओ को देखकर कहने लगती है कि तुम यहाँ पर, और जैसे फू को देखती है तो कहती है कि भाई। अब गुशाओ उसके मुंह से भाई सुनती है तो कहने लगती है कि क्या मतलब ये तुम्हारा भाई है? तो वो बताती है कि हाँ ये मेरा भाई है। अब तो गुशाओ काफी एम्बेरस हो रही होती है क्योंकि लव से वो इसी बात को तो समझाने की कोशिश कर रही थी कि लिन का पीछा छोड़ दे। वापस जॉब में आने के बाद लिन उसे कह रही होती कि मुझे क्या पता था कि तुम मेरे भाई को जानती होगी, तुम्हारा उसके साथ कोई कनेक्शन होगा। गुशाओ कहती कि तुम पहले नहीं बता सकती थी कि वो तुम्हारा भाई है। अब पता नहीं वापस जाकर वो मेरे बारे में क्या सोचता होगा जो मैंने बातें उसे कही हैं। लिन उसकी टेंशन को देखकर कहने लगती है कि क्या तुम मेरे भाई को लाइक तो नहीं करती? तो वो कहने लगती है कि नहीं नहीं मैं तो नहीं लाइक करती। पर लिन तो उसे कहने लगती है कि अच्छा अगर तुम लाइक नहीं करती और अगर तुम लाइक करती भी हुई तो मुझे बता देना अच्छे से खिला पिला कर, ताकि मैं भाई के सामने तुम्हारी कुछ तारीफें वगैरह कर दूंगी। अब ये सुनने के बाद गुशाओ थोड़े टाइम के लिए चुप हो जाती है, पर फिर कहने लगती है कि तुम लोगों ने क्या समझा हुआ है कि मेरे दिल में उसके लिए कोई फीलिंग्स ऐसा कुछ भी नहीं है। ये कहकर वो बाहर चली जाती है। इधर फो दिखाया जाता है जो पहले तो गुशाओ को मैसेज करता है कि तुम कहाँ पर हो। जब वो रिप्लाई नहीं देती तो अपनी सिस्टर को कॉल कर लेता है। लिन उससे बात करने लगता है। फो को तो सिर्फ यही हो रहा होता है कि गुशाओ ने उसके बारे में जाकर क्या बातें की। वो लिन से भी यही पूछता है। लिन कहती है कि उसने बहुत बातें की। अब यहाँ पर तो फो चुप हो जाता है, पर फिर लिन कहने लगती है कि उसने सारी बातें तुम्हारे अच्छे होने की की है। वो कह रही थी कि मुझे तो पता ही नहीं था कि तुम्हारा भाई इतना अच्छा है। अब वो और भी कुछ बातें पूछ रहा होता तो लिन कहने लगती है कि तुम्हें बहुत फिक्र हो रही है, क्या तुम्हारे दिल में गुशाओ के लिए फीलिंग्स है? तो आगे से कहने लगता है कि चुप करो, ऐसा कुछ भी नहीं है। गुशाओ के पास भी फो का मैसेज आ गया था। वो जैसे फो का मैसेज देखते हैं तो उसे कहने लगते हैं कि सॉरी मैंने तुम्हारा पहले मैसेज नहीं देखा। तो वो उसे पूछने लगता है कि क्या तुम कल फ्री हो? तो वो कहने लगती है कि क्यों क्या हुआ? तो वो उसे डिनर देने वाला था। तो वो कहते हैं कि कल नहीं बल्कि मैं आज फ्री हूँ, कि आज मैं आ जाऊँ? तो वो कहता है कि हाँ ठीक है। इधर शन दिखाया जाता है जो लिन के आने का वेट कर रहा होता है। लिन जैसे ही आती है तो वो दोनों आपस में थोड़ी बातें वगैरह करने लगते हैं। और इधर डॉम में हमें गुशाओ दिखाई जाती है जो अपने लिए ड्रेस सेलेक्ट कर रही होती है। ये देखकर उसकी फ्रेंड भी उससे पूछने लगती है कि क्या तुम डेट पर जा रही हो? तो वो कहने लगती है कि नहीं नहीं डेट पर नहीं जा रही, बस एक फ्रेंड से मिलने के लिए जा रही हूँ। तो वो कहती है कि अच्छा ऐसी बात है। तो वो उसे ब्लैक वाला ड्रेस बताती है कि ये तुम पर अच्छा लगेगा। और गुशाओ भी वो उसे मिलने के लिए वो ड्रेस पहनकर उसकी कंपनी पहुंच जाती है। जहाँ पहुंचने के बाद वो जहाँ फो को बुलाती है तो फो भी उसके पास आता है, पर कहने लगता है कि मेरी एक मीटिंग है, मुझे नहीं लगता कि आज मैं तुम्हारे साथ डिनर कर पाऊंगा। तो गुशाओ कहने लगती है कि कोई बात नहीं। ये कहकर वो वहाँ से चली जाती है। अब फो भी जब अपने ऑफिस पहुंचता है तो तभी इतनी तेज बारिश स्टार्ट हो जाती है। ये देखकर तो उसे गुशाओ की फिक्र हो रही होती है। गुशाओ दिखाई जाती है जो बारिश में भागते हुए बस स्टॉप तक पहुंच गई थी। इतने में फो भी उसके पास पहुंच जाता है। उसे देखकर गुशाओ पूछने लगती है कि तुम्हारी तो मीटिंग थी, तुम यहाँ पर कैसे? पर वो बताने लगता है कि मीटिंग कोई और ले लेगा, इसलिए मैं यहाँ पर आ गया हूँ। गुशाओ ये बात सुनकर कहती है कि चलो ठीक है, हम डिनर करते हैं किसी भी पास वाले कन्वीनियंस स्टोर में जाकर। तो वो भी कहता है कि ठीक है, पर उसे एक सेकंड रुकने को कहकर अपना कोट उतार कर उसे पहना देता है क्योंकि उसके कपड़े गीले हो चुके थे। ये थोड़ा रोमांटिक सा सीन हो गया था और फिर दोनों ही कन्वीनियंस स्टोर में आकर बैठ जाते हैं। अब वहाँ बैठने के बाद गुशाओ कहने लगते हैं कि मुझे नहीं पता था कि आज तुम्हारे साथ मैंने डिनर करना और इतनी तेज बारिश स्टार्ट हो जाएगी। तो फिर उसको अपने सीक्रेट्स वगैरह बताने लगते हैं। कहने लगते हैं कि मेरे मॉम डैड हमेशा काम में बिजी होते हैं, कभी भी मुझे याद नहीं करते और ना ही उनके पास मेरे लिए कोई टाइम है। एक दफा स्कूल लाइफ में मुझे छुट्टियां हुई थी और मैंने सबसे कहा कि मैं अपने मॉम डैड के पास जा रही हूँ कोरिया में, पर जब मैं आई लिन को पता लग गया था कि मैं अपने मॉम डैड से मिलकर नहीं आई बल्कि होटल में रह रहकर आ गई हूँ। इसी बात पे मेरी उसकी काफी बहस हुई थी और ये बताते हुए मुझे काफी एम्बेरस भी फील हो रहा है। अब जब मैंने अपना सीक्रेट बता ही दिया तो तुम भी कुछ बताओ। तो वो उसकी बात सुनकर उसे कहता है कि मेरे साथ आओ। एक कैप्सूल बॉल निकाल लेता है और कहने लगता है कि जब भी मैं बोर होता हूँ तो मैं यहाँ पर कैप्सूल बॉल निकाल कर इसमें देखता हूँ कि क्या निकलेगा। उसकी ये बात सुनकर गुशाओ कहने लगती है कि मुझे नहीं पता था कि तुम्हारे दिल में भी एक छोटा बच्चा है। आज से जब भी तुम फ्री हुआ करो या मैं फ्री हुआ करें तो हम दोनों साथ में डिनर किया करेंगे और साथ में ही इस कैप्सूल टॉय को ओपन किया करेंगे। वो स्माइल करने लगता है और हमें शिंग दिखाया जाता है जिसने कुछ बातें लिख के ऑनलाइन पोस्ट कर दी थी और ये करने के बाद वो काफी खुश था। इधर लिन और शैन दिखाया जाते हैं जो दोनों साथ में बैठकर लाइब्रेरी में पढ़ रहे होते हैं तो दोनों को ही वो पोस्ट मिल जाती है। अब दोनों ये देखकर परेशान हो जाते हैं और अपने बाकी दोनों दोस्तों के पास इस मसले को लेकर आ जाते हैं। वो दोनों तो इतना गुस्सा कर रहे होते हैं कि ये किसकी हरकत है जिसने ये बताया कि शैन को पिछले स्कूल से सस्पेंड कर दिया गया था मारने की वजह से। अब इसका असर तो इसके शूटिंग कंपटीशन पर भी होगा ना, वो लोग भी शायद इसे निकाल ना दें। शैन भी इसके लिए काफी परेशान था, पर शैन कहता है कि ये हरकत कोई और नहीं बल्कि एक ही इंसान कर सकता है जिसको इस बारे में पता था, वो कोई और नहीं बल्कि शिंग है। ये सुनते ही वांग को तो इतना गुस्सा आ रहा होता है कि शिंग कभी भी इसका पीछा नहीं छोड़ता। इतने में शैन को कोच की कॉल आती है जो उसे बुला रहे थे, तो वो लिन से कोच का कहकर वहाँ से चला जाता है। अब लिन उसके जाने के बाद अपनी मॉम की फ्रेंड को कॉल करती है, पूछने लगती है कि आपने जो मॉम को शैन के बारे में इन्फॉर्मेशन ला कर दी थी वो आपको किसने दी थी। अब वो जिसका नेम बताता है उसे सुनने के बाद तो लिन शॉक हो गई थी। वो हमें कोच दिखाए जाते हैं जिन्हें शन की वजह से कॉल्स वगैरह आ रही थी। शन भी इतने में वहाँ पर पहुंच जाता है, पर कोच कहने लगता है कि वो लोग इस बात को क्लियर करना चाहते हैं, तुम्हारे स्कूल से भी पूछना चाहते हैं क्या वो तुम्हारे हक में बोलेंगे। शन कहता है कि मुझे पता है कि मेरा स्कूल क्या बोलेगा, पर कोच जो भी होगा देखा जाएगा, अगर वो लोग मुझे कंपटीशन में नहीं रखते तो कोई बात नहीं। अब अपना शन सारा गुस्सा आकर एक्सरसाइज पर लिखा रहा होता है, उसके पास लिन भी आ जाती है और कहने लगती है कि गुस्से में अपने आप को टॉर्चर नहीं करो, पर शन तो फिर भी नहीं रुक रहा होता, तो लिन भी उसको गुदगुदी करके रोक लेती है। लिन शन को साइड में लेकर बैठ जाती है, उसे बताने लगती है कि मैं तुम्हारे लिए एक चीज लेकर आई जिसे खाने के बाद तुम्हारी परेशानी और तुम्हारा गुस्सा दूर हो जाएगा। तो शन फिर लिन से लेने लगता है। लिन भी जब शन को दे देती है तो वो खाकर कहता है कि इतना बुरा नहीं था। और फिर लिन उससे पूछने लगती है कि तुम शिंग के साथ क्या करोगे। वो कहने लगता है कि मैं कुछ भी नहीं करूंगा, वो जो करता है ना उसे करने दो। ये सुनने के बाद लिन कहने लगती है कि शिंग को तुम्हारे साथ मसला क्या है, उसी ने तुम्हें पिछले स्कूल से सस्पेंड करवाया था। तो शन कहता है कि हाँ, और मैंने जब उसे स्कूल में मारा था उस बात का मुझे जरा भी रिग्रेट नहीं है कि मैंने उसे क्यों मारा और क्यों स्कूल से सस्पेंड हुआ। अभी भी जब लिन को गुस्सा आ रहा होता है उसे गुस्सा करते देखकर शन कहने लगता है कि मुझे लगता है कि तुम्हें भी ये खाने की जरूरत है। ये सुनकर लिन उसे मारने लगती है और कहने लगती है कि जाओ ट्रेनिंग करो। वो ट्रेनिंग पर तो जाने लगता है, पर जाने से पहले लिन के बालों को खराब करके चला जाता है। अब शन जब अपनी ट्रेनिंग करने के बाद बाहर आता है तो पहले से ही बाहर उसका शिंग वेट कर रहा होता है। शन को देखकर कहने लगता है कि तुम यहाँ से भी सस्पेंड हो गए हो ना, पर तुम्हारा एटीट्यूड तो अभी तक खत्म नहीं हुआ, बिल्कुल वैसे के वैसे हो। शन इस बात पर रुक जाता है और कहने लगता है कि तुम मुझ पर अपना टाइम वेस्ट नहीं करो। इन दोनों को साथ में खड़े लिन भी दूर से देख लेते और वहीं पर खड़ी होकर देखने लगते कि ये दोनों आपस में क्या करेंगे, फिर से फाइट ना स्टार्ट करते। शिंग तो शन को अपनी तरफ ले रहा होता है कि वो उससे फाइट करे और यहाँ से भी उसे सस्पेंड करवा दे, बट शन उसे ऐसा कुछ भी नहीं करता, बल्कि कहने लगता है कि मैं तीन साल पहले वाला शन नहीं हूँ, बल्कि काफी बदल चुका हूँ, तो इसलिए मुझे तुमसे कोई भी फर्क नहीं पड़ता और तुमने अगर पास में रहना है तो रहो, मुझे नहीं रहना। ये कहकर शन वहाँ से चला जाता है। अब लिन जो बाकी दो दोस्तों के साथ बैठी होती है और वो उससे पूछे होते हैं कि शन के पास तुम गई थी, शन कैसा था? तो वो कहने लगती है कि शन के पास मैं गई तो थी और मुझे शन बिल्कुल ठीक भी लग रहा था, उसे कोई भी सस्पेंड होने का दुख नहीं था। पर शन से मिलने के लिए शिंग दोबारा से आया हुआ था। ये सुनकर तो उन दोनों को गुस्सा आ रहा होता है कि ये दोबारा से क्या करने के लिए आया। लिन कहते हैं कि मैंने उन दोनों की बातें नहीं सुनी, मुझे नहीं पता कि उन दोनों के दरमियान क्या बातें हुई। तो वो सोचने लगते हैं कि जिस तरह शिंग ने शन के बारे में ये बातें फैलाई है, इसी तरह शिंग की भी कोई ना कोई बातें होंगी ना, वो भी कोई इतना अच्छा इंसान नहीं है। तो शिंग के बारे में तीनों इन्वेस्टिगेशन पर लग जाते हैं। उन्हें पता लगता है कि उसने वही वाली शॉप ले ली है और वहाँ पर सेम वही सिल्वर की शॉप बनाई है और यहाँ तक कि ऑनलाइन में भी इन्हीं का नेम यूज कर रहे थे। ये सब देखने के बाद इन कहने लगते कि मुझे समझ आ गया कि मैंने क्या करना है। फिर शैन अपनी ट्रेनिंग कर रहा होता है तो उसके पास उसके कोच आते हैं, कहने लगते हैं कि तुमने मुझसे एक फेवर मांगी थी ना, तो मैंने तुम्हारे लिए स्कूल अथॉरिटी से बात कर ली है, सुबह में उनके साथ तुम्हारी मीटिंग है, तो अभी तुम्हारे पास टाइम नहीं है तो जल्दी से जाकर रेस्ट वगैरह कर लो ताकि तुम सुबह में जल्दी पहुंच पाओ। अब ऐसे ही नेक्स्ट डे दिखाया जाता है कि शैन उन लोगों के साथ बैठा होता है जिनके साथ इसकी आज मीटिंग थी। वो लोग पूछे होते हैं कि आज तुम अपने आप को क्लियर करने के लिए आए हो तो क्या तुम एक एक डिटेल बताकर अपनी बात को क्लियर कर सकते हो। इस बात पर शैन उन्हें ओके कहकर बताने लगता है और दूसरी तरफ लिन दिखाई जाती है जो अपने दोस्तों के पास उसी शॉप में पहुंच गई थी जिसको शिंग ने ले लिया था। ऐसे शिंग डोर ओपन करता है तो वो इससे पूछे बगैर ही इसकी शॉप में चले जाते हैं। अंदर जाकर वो इससे बात करने लगते हैं तो शिंग कहने लगता है कि मुझे समझ आ गया है, तुम लोगों को शैन ने भेजा क्योंकि वो मेरा सामना नहीं करना चाहता था, बल्कि वो मेरा सामना कर ही नहीं सकता। लिन कहने लगती कि इतना नहीं सोचो, हमें यहाँ पर शैन ने नहीं भेजा बल्कि उसे तो पता भी नहीं है कि हम यहाँ पर हैं। लिन उसे कोई बात करती है तो वो आगे से कहने लगता है कि शिंग कभी भी अच्छा इंसान नहीं हो सकता क्योंकि उसी की वजह से अंकल की डेथ हुई है। ये बात सुनकर वांग उसे मारने के लिए जाने लगता है तो सोंग उसे रोक लेता है और यहीं पर हमारा ये पार्ट भी एंड हो जाता है। वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करना।